कोई Arshdeep को बताओ कि वो Arshdeep सिंह है, महेंद्र सिंह नहीं। लास्ट बॉल, भाई को हीरो बनना है, छक्का मार के जिताऊँगा Arshdeep. तो पहला चोक, इंडिया का पहला चोक अंडर गौतम गंभीर एरा। आना ही था, किसी ना किसी दिन आना था। तीन टी ट्वेंटी कंटिन्यू जीतने के बाद अब आज थी पहली फर्स्ट ओडीआई कोलंबो में, श्रीलंका में। और अच्छी बैटिंग की श्रीलंका ने। 230 का टारगेट दिया, टू टू थर्टी वन का टारगेट दिया स्पिनिंग ट्रैक पे। अच्छी बॉलिंग की श्रीलंका ने। बैटिंग की, पहले बैटिंग की बात करूंगा। इंडिया की बॉलिंग डिसेंट थी, पहला विकेट मिल गया था बहुत जल्दी सिराज का, सिराज को। उसके बाद आ, उसके बाद कैपिटलाइज नहीं कर पाए, जल्दी विकेट्स नहीं ले पाए। और इंडिया का एक प्रॉब्लम है जो अब तक चलते आ रहा है सालों से, बहुत सालों से चलते आ रहा है और आज भी चलता है और पता नहीं कितने साल चलता रहेगा, और वो ये है कि इंडिया के सामने हमेशा टेल एंडर्स रन बना के जाते हैं। हमेशा मैंने ये चीज हमेशा देखा है, इंडिया के सामने टेल एंडर्स जो बॉलर्स है ऑपोजिट टीम के, वो बैटिंग करके जाते हैं और अपनी टीम का स्कोर जो है वो अच्छे स्कोर तक पहुंचा के जाते हैं हमेशा। और फिर वो टी ट्वेंटी हो, टेस्ट क्रिकेट हो या ओडीआई हो, पर इंडिया के सामने मैं ये सालों से देखते आ रहा हूँ, ऐसा क्यों हो रहा है? इंडिया बैटिंग बैट्समैन के विकेट ले लेती है तो बॉलर खेल के जाते हैं हमेशा। तो फिर आज भी वही हुआ। श्रीलंका के लास्ट में आ, उनके बॉलर लोग अच्छा लास्ट का 50 रन का 46 रन का पार्टनरशिप करके गए हैं, 230 तक लेके गए, नहीं तो इतना स्कोर भी नहीं जाता था, ये वाली पिच पे तो बिल्कुल नहीं जाता था। और बॉलिंग की बात करूं इंडिया के, तो इंडिया की बॉलिंग ठीक ठाक थी, इतनी कुछ खास नहीं थी। दुबे से एक दो ओवर और करा सकता था rohitsharma अगर होता तो। वॉशिंगटन सुंदर, वॉशिंगटन सुंदर की बॉलिंग भी ठीक ठाक थी। आ, हाँ, उसने बहुत बड़ा विकेट लिया, पर उसके अलावा अगर देखें तो कुछ टर्न नहीं हो पा रहा था, इतना इतना टर्न नहीं हो रहा था जितना श्रीलंका का बाद में हो रहा था। और बात करें अभी श्रीलंका की बैटिंग की, श्रीलंका की बैटिंग अच्छी थी, अगर डिसेंट, अगर देखो हॉनेस्टली बात करें तो थोड़ा बॉलिंग में मात खा गई इंडिया आज, लास्ट में थोड़ा रन्स लीक कर गई आज, और श्रीलंका ने वो कैपिटलाइज किया, 230 तक का टारगेट लेके गए। उसके बाद 231 चेस करना था इंडिया को सेकेंड इनिंग्स में, और फिर हमारे rohitsharma और गिल साहब आए, कैप्टन वाइस कैप्टन ओपन करते हैं हमारे इंडिया के लिए। 70 रन की पार्टनरशिप की है, 10 ओवर में 70 पे 0 था, फिर शुभमन गिल का विकेट गया।
स्टार्ट तो बहुत अच्छा था मतलब फास्ट बॉलर्स की पिच लग नहीं रही थी इतनी आज कुछ। और श्रीलंका ने भी अगर आप देखो तो कुछ 35 कुछ ओवर्स तो स्पिन के ही करा दिए थे सेकेंड इनिंग्स में। और बात करें तो फिर रोहित का विकेट गया ना, उसके बाद ऐसा लग नहीं रहा था यार कि गेम में कुछ मजा आ रहा है, सच बता रहा हूँ। फिर विराट कोहली आया, विराट कोहली ने अपना जो नॉक करता है वो अपना डिसेंट टुक टुक वाला नॉक खेला उसने, पर वो भी नहीं कर पाया। उसके बाद पता नहीं क्या प्रॉब्लम है इंडिया को ऐसी कि सारे प्लेयरों को एलबीडब्ल्यू होने की। स्पिन इतना अच्छा खेलते हैं इंडियंस, मुझे लगता है कि सबसे अच्छा स्पिन खेलते हैं, पर आज ऐसा नहीं हुआ। और बात करें विराट कोहली, विराट कोहली के 24 रनों के पारी के बाद फिर उससे पहले चार पे वॉशिंगटन सुंदर को भेजा था। वॉशिंगटन सुंदर को मैं समझ सकता हूँ कि चार पे क्यों भेजा, क्योंकि अगर सब राइट हैंडेड बैटिंग आ जाएगी तो फिर लेफ्टी सीधा फिर बाद में दुबे और अक्षर बचेंगे, तो इसलिए वॉशिंगटन सुंदर को भेजना स्टार्टिंग में भेजना पड़ा नंबर चार पे, पर वो भी नहीं खेल पाया, वो खुद एलबीडब्ल्यू हो गया। पता नहीं क्या हो गया है, पर ठीक है, वॉशिंगटन सुंदर बहुत टाइम बाद बैटिंग कर रहा था, प्रेशर होता है, टर्न है पिच पे, तो वो भी कुछ नहीं कर सकता है। उसके बाद कोहली का विकेट विकेट गया, के राहुल, के राहुल तो यार फिर के राहुल आया, श्रेयस अय्यर अच्छा लग रहा था आज, अच्छे टच में था बहुत। श्रेयस अय्यर का अगर बात करें तो शॉट्स अच्छे लगा रहा था, अच्छे उसको एक यार बहुत अच्छा बॉल डाला, उसमें श्रेयस अय्यर की गलती नहीं है। मैं श्रीलंका के बॉलर को मैं आ, मतलब ये वाला उसको दूंगा मैं पूरा क्रेडिट कि उसने बहुत ब्यूटीफुल बॉल डाला यार, वो जो अंदर आई ना गेंद, वो बहुत लोग उसमें आउट हो सकते थे, श्रेयस अय्यर आउट हो गया, बोल्ड हो गया। और उसके बाद आया के राहुल की और अक्षर पटेल की एक छोटी सी पार्टनरशिप हुई, एक छोटी पार्टनरशिप हुई, फोर्टी फोर्टी सेवन रन कुछ पार्टनरशिप हुई। उसके बाद के एल राहुल ने अपना विकेट छोड़ दिया हमेशा की तरह। के एल राहुल कभी तो इंडिया को मैच जीता भाई, कभी कभी तो इंडिया को मैच जीता। आज तक मैंने यार मैं कुछ किया भी होगा तो मुझे यहाँ किसी और को तो याद ही नहीं है कि तूने मैच विनिंग नॉक कब खेला इंडिया के लिए। मैं सच बता रहा हूँ, के एल राहुल इसी इसी बात पे ऋषभ पंत प्रेफर करते हैं हम लोग। ऋषभ पंत को लोग इसलिए ही प्रेफर करते हैं क्योंकि वो मैच विनिंग नॉक देता है, पहले भी, आज भी देता है और आगे भी देता रहेगा, और एक लेफ्ट हैंडेड का ऑप्शन मिल जाता है टीम इंडिया को बीच में, तो इस वजह से ऋषभ पंत को लोग प्रेफर करते हैं क्योंकि वो अपना इंटेंट उसका कंटिन्यू रखता है, वो डर डर के नहीं खेलता है। सिचुएशन उसको मालूम है, कितने भी हम लोग लूजिंग सिचुएशन में हो, वो अपना इंटेंट नहीं छोड़ता है, वो मारता है, इस वजह से सामने वाली टीम पे और प्रेशर आता है। और फिर बात करें के राहुल की विकेट के बाद दुबे आया, दुबे ने अच्छा गेम संभाला, बहुत अच्छा गेम संभाला, और ऐसा लग नहीं रहा था कि थोड़ा भी स्ट्रगल कर रहा हो, अच्छे टच लग रहे थे उसके, स्पिन विन बहुत टर्न हो रहा था उसके बाद भी, पर अक्षर पटेल ने यार विकेट छोड़ दिया सामने। तो फिर आ गए कुलदीप यादव और इन सब ने टेल एंडर लोग आ गए, सब बॉलर लोग आ गए, विकेट छोड़ दिया। और पाँच रन चाहिए थी, पाँच रन, ये मैं लास्ट में आ रहा हूँ। पाँच रन चाहिए थी, दो विकेट थे हमारे पास, आठ विकेट गए हुए थे। शिवम दुबे का विकेट चले गया, ठीक है ठीक है। उसके बाद उसने चौका मारा, उसने उसके बाद एक रन चाहिए थी तो शिवम दुबे का विकेट चले गया, ठीक है ठीक है। पर अब जब नया बैट्समैन आता है, एक बच्चा भी अगर आ गया, मैं जाऊं, आप जाओ जो ये वीडियो देख रहे हो खेलने, अगर एक रन चाहिए, फील्डर अंदर है, ठीक है, तेरे पे प्रेशर है, पर कुछ तो एरियाज खाली होगी। क्या पूरे ग्राउंड में फील्डर रुके हुए हैं क्या ऐसे? नहीं, एक साइड फील्डर्स है, एक साइड तेरे को उन लोगों ने लॉलीपॉप दिया है कि वो देख खाली है, वो उधर एरिया पूरा खाली है, तेरे को लॉलीपॉप दिया है कि मार उड़ा के उधर। और फिर आते हैं हमारे Arshdeep. Arshdeep आ रहा है एकदम गुस्से में, एकदम मैं एक रन करूंगा, M S Dhoni, Arshdeep Singh, आ, क्या Dhoni. अरे भाई एक रन चाहिए, सिंगल निकालते हैं भाई, सिंगल निकाल ले, ये हो गया एलबीडब्ल्यू। अरे एक रन चाहिए, एक बॉल में छह नहीं चाहिए, पंद्रह बीस बॉल में एक रन चाहिए, कर एक सिंगल, बस। पूरी मैच की वाट लगा दी Arshdeep सिंह ने, पूरी मैच की। इसलिए इसलिए बॉलर लोगों को बैटिंग कराना बहुत ज़रूरी है, जो कि इंडिया में नहीं होता है। इस चीज़ में मैं कुलदीप यादव का बहुत वो करूँगा, क्योंकि कुलदीप यादव की बैटिंग बहुत इंप्रूव हुई है। बड़े शॉट नहीं लगाता है भले, अभी आज देखो अगर Arshdeep की जगह कुलदीप होता था बाद में तो वो सिंगल लेता था, इतना दिमाग है उसमें, और सिंगल भी अच्छे से लेता था, उसकी बैटिंग इंप्रूव हुई है। पर ये लोग ऐसे, अरे तुम लोग इंटरनेशनल कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हो भाई, इंटरनेशनल अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, थोड़ा तो दिमाग चला, इतने लोग उम्मीद लगा के बैठे हैं तेरे पे, तू ये क्या बोलूं यार अभी, मतलब यही सब चेंज करना है मेंटालिटी गंभीर को इंडियन टीम में, यही सब कि सबको हीरो बनना है, हीरो बनना है, मेरे को मारना है छक्का, मार मार ले। कुडोस टू श्रीलंका, अच्छी कैप्टेंसी थी, बहुत अच्छी तरह स्पिनर्स यूज किए, बहुत अच्छा टर्न हो रहा था, मस्त एकदम हसरंगा लास्ट ओवर बहुत अच्छा निकाला यार असलंका, इन सब ने जो भी अकेला अकेला धनंजय बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहा था आज, सच बताऊंगा आ, अच्छा गेम में वापस आई श्रीलंका, क्योंकि एक टाइम पे लास्ट में गेम निकल गया था पूरा, अच्छा कमबैक किया, मैच ड्रॉ हुई, पहला चोक हो गई इंडिया, पहला चोक गौतम गंभीर के एरा में। आगे और भी आएंगे, और भी आएंगे, ऑफकोर्स हंड्रेड परसेंट रिकॉर्ड नहीं होता है किसी का भी, हर मैच नहीं जीतेगी इंडिया, सीरीज जीत सकती है हर, पर मैच नहीं जीतेगी। और अभी दो में से दो जीतने की है, सीरीज जीतना है तो मस्ट विन गेम्स है दोनों, कोलंबो में ही है, यही विकेट है, थोड़ा चेंजेस करना पड़ेगा वरना ऐसे नहीं चलेगा। सब्सक्राइब करो चैनल को, सनी स्पीक फैक्ट्स, क्रिकेट की वीडियोस आती रहेंगी।
India versus Sri Lanka second ODI में मिलेंगे हम लोग वापस। उससे पहले और भी वीडियोस आ जाएगी, टेंशन मत लो। और सब्सक्राइब करो चैनल को, शेयर करो अपने दोस्तों को, और Arshdeep सिंह को नहीं करना है वाली वीडियो शेयर, बस।